राश्टी रजक महासंग द्वारा सहकारिता भवन लखनों में महासंग की राश्टी कारिकारनी की बैठक हुई जिसमें पीठादी श्री अशूक महाराज की अध्यक्षिता में ये बैठक संपन हुई बैठक में संग की नई राश्टी कारिकारनी का गठन कर घूशना की गई जिसमें अशूक जी महाराज आनिमार्ग दर्शक मंदल एवं संगठन की सभी कारिकरताओं द्वारा सर्व सम्मती से सम्मानेत विधायक श्री दिनेश चौथरी को राश्टी अध्यक्ष घूशित कर दिया गया विधायक श्री लाल बहादुर कनोजिया को राश्टी महासच कमलेश चौधरी एवं विने चौधरी को राश्टी उपाध्यक्ष श्री कृश्टी कुमार कनोजिया को राश्टी कोशा ध्यक्ष वा कैलाश कनोजिया को राश्टी सचयों का पधभार दिया गया उर्जावान विधायक्षरी बंबा लाल दिवाकर एवं विधायक्षरी धनजय करोजिया की उपस्थेती में अशोग जी महराश द्वारा संगठन को मार्गदरशन देने की बाद संगठन के पदादिकारियों एवं उपसित कारीकरताओं को इमानदारी से समाज येवं संगठन में कारी करने की शपत दिलाई गई अध्यक्षित दिनेश चौधरी जी ने अपने भाशन में समाज की परिस्तितियों पर विजार करते हुए आने वाले समय में अपने संगठन के साथ सभी साथियों को मार्गदाशित करते हुए इमानदारी से कारी करने के लिए आहवान किया जिसमें सभी ने हाथ उठा कर समर्थन देने का वादा किया मंच का संचालन बहुत खूबसूरती से सजाकर कमलेश चौधरी एवं सुमन करनोचिया ने किया कारीगरम में अने प्रदेश ते आए लोगों की लाने ले जाने ठहरने एवं अने ब्यवस्था संगठन के जाबाज युवा पदादिकारी अनिल रजक गजेंत्र एवं मनोज सुल्टानी द्वारा की जा रही थी बैठक में लगभग 10-11 प्रदेश के समाच के वरिष्ठ बोधी जीवी एवं माने लोगों ने बढ़ चड़ कर हिच्सा लिया एवं संगठन को हर प्रकार से समर्थन करने का वादा किया जिसमें समाच के मार्ग दशकों द्वारा बैठक में समाच कारे पर विशेश जोर दिया गया और संगठन को पूरे देश में विसार करने एवं मजबूत करने पर समर्थन दिया अंतमे अशोग जी महराज त्वारा सभी पदादिकारियों एवं मुपस्तित सभी समाज बंधूँ को कारिकरम की सफलता के लिए पधाई एवं माभार मानकर आशिरवार दिया वही महु के वरिष्ट पत्रकार कपिल महराज एवं मनिप पत्रकारों ने राष्ट्रिय सचिव कैलाश कनोजिया जी का स्वाकत किया और बहुत बहुत पधाईया दी महुसी जितिंद्र बर्मा की रिपोर्ट